हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे yes Prosperity edge credit card के बारे में। तो अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेने वाले हैं या फिर लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो में बने रहें। इस वीडियो में हम हर चीज़ को डिस्कस करेंगे कि इस क्रेडिट कार्ड का कितना चार्जेस है, कितना आपको रिवार्ड पॉइंट मिलता है, कितना ज्वाइनिंग फीस है, हर चीज़ को डिस्कस करेंगे या फिर इस क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कैसे करना है। तो आपको मोबाइल स्क्रीन पे मैं लेके चलता हूँ, आपको मतलब साइड में यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन में दिख रहा होगा, यहाँ पे हम हर चीज़ डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपको बताएंगे कि आपको इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम Yes Bank का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ हम आ चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कि नीचे हम आएंगे तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी बताया गया है। तो एलिजिबिलिटी की बात करें कि इस क्रेडिट कार्ड को मतलब कौन-कौन लोग एलिजिबल है, तो यहाँ पे एज क्राइटेरिया की बात करें तो एज क्राइटेरिया इस क्रेडिट कार्ड का रखा गया है ट्वेंटी वन ईयर से सिक्सटी ईयर्स का बीच में आप अगर आपका एज है तो इस क्रेडिट कार्ड को आप लेने के लिए एलिजिबल है। सैलरी और सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे minimum net salary fifty thousand per month का रखा गया है। और फिर income tax return five lakh और एबव का होने से आप तो आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर लिया है और आप इसका स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो सिंपली आप जो इनका Yes Bank का जो हेल्पलाइन नंबर है यहाँ पे जो मेंशन किया गया है ट्वेंटी फोर सेवन ये मतलब खुला रहता है, तो आप इससे कॉल करके आपका जो तेरह डिजिट का यूनिक एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर है उसे आप देकर अपना जो एप्लीकेशन है उसे ट्रैक कर सकते हैं कि आपका क्रेडिट कार्ड अभी मतलब कहाँ पहुँचा है या फिर किस स्टेज में है। नीचे हम बात करें तो इस क्रेडिट कार्ड में रिवार्ड पॉइंट का भी ऑप्शन है, यानी कि जितना आप स्पेंड करेंगे अपने कार्ड को उतना आपको रिवार्ड पॉइंट देखने को मिलेगा। उस रिवार्ड पॉइंट को आप बहुत सारे गिफ्ट में या फिर होटल बुकिंग, मोबाइल रिचार्ज या फिर ट्रैवल, हर चीज़ में आप उसको रिडीम कर सकते हैं। नीचे में वही बताया गया है कि कैसे आप उस मतलब क्रेडिट कार्ड को क्या क्या में रिडीम ले सकते हैं। तो यहाँ पे flight booking, hotel, movie ticket, ये सब में आप मतलब इसका रिडीम ले सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड का बेनिफिट्स के बारे में कि कितना आपको स्पेंड करने पे कितना रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। तो eight reward point on every two hundred spend on travel and dining spend, यानी कि ट्रैवल और खाना पे आप अगर स्पेंड करते हैं दो सौ रुपया तो वहाँ पे एट रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। और एट रिवार्ड पॉइंट मिलने का मतलब इसका जो Yes Bank का जो रिवार्ड पॉइंट है उसका एक रिवार्ड पॉइंट का वैल्यू है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा, यानी कि आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना आपको रिवार्ड पॉइंट का जो वैल्यू है उतना आपको मिलेगा। और फिर यहाँ पे four reward point on every two hundred on all category, यानी कि अगर आप ट्रेवल और जो डाइनिंग स्पेंड को छोड़कर और भी जितने सारे स्पेंड्स हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, कुछ भी आप शॉपिंग कर रहे हैं तो वहाँ पे अगर शॉपिंग करते हैं या फिर स्पेंड करते हैं तो वहाँ पे फोर रिवार्ड पॉइंट मिलेगा टू हंड्रेड का स्पेंड पे। और फिर यहाँ पे नीचे बताया गया है कि यहाँ पे reward point will be continue to be offer on the selected transaction on yes card. तो Yes Bank का ही एक वेबसाइट है यस कार्ड। यस कार्ड में बहुत सारे इनका पार्टनर्स है, अमेजोन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, टाटा क्लिक। तो वहाँ से आप यस कार्ड में जाकर रीडायरेक्ट होकर आपका जो भी मतलब फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन शॉपिंग करते हैं जो Yes Bank का है इस क्रेडिट कार्ड से तो आपको वहाँ पे मतलब ऑफ़र हमेशा चेंज होते रहता है। कभी कभी फाइव एक्स रिवार्ड पॉइंट, कभी कभी टेन एक्स रिवार्ड पॉइंट चलता है। तो जिस समय आप परचेस कर रहे हैं कुछ भी सामान तो उस समय का जो ऑफर होगा फाइव एक्स हो सकता है, टेन एक्स हो सकता है, उस हिसाब से आपको रिवार्ड पॉइंट देखने मिलेगा। फिर नीचे हम बात करें कि आप रिडीम कैसे कर सकते हैं, तो वही बताया गया है कि आप मतलब वही flight booking, hotel booking, movie ticket, बहुत कुछ में आप रिडीम ले सकते हैं। जैसे अपना क्रेडिट कार्ड का बिल ही मतलब आप पे कर सकते हैं, या फिर किसी और के क्रेडिट कार्ड में आपका जो पॉइंट है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस याद रहे कि जितना बार आप मतलब रिडीम करेंगे उतना बार आपको कुछ चार्जेस लगता है। चार्जेस आपका 99 प्लस जीएसटी है। तो एक ही बार आपका मतलब ज़्यादा पॉइंट होने के बाद ही आप मतलब रिडीम करें, इससे आपका बहुत बेनिफिट होगा। थोड़ा थोड़ा पे आप रिडीम करेंगे तो आपको ज़्यादा चार्जेस ही पड़ जाएगा। एक ही बार ज़्यादा पॉइंट होने से आप रिडीम करेंगे तो यहाँ पे आपका सेविंग भी होगा। फिर नीचे हम बात करते हैं तो यहाँ बताया गया है कि इस क्रेडिट कार्ड में जो इंटरनेशनल और डोमेस्टिक लॉज का भी प्रोग्राम है, तो one complimentary domestic airport lounge visit in India per calendar quarter primary card member. और फिर नीचे में बताया गया है कि इस क्रेडिट कार्ड में आपको इंश्योरेंस कवरेज भी दिया जाएगा। Life insurance cover 50 lakh for death due to air accident. Air accident से डेथ होता है तो यहाँ पे 50 लाख का इंश्योरेंस आपको दिया जाएगा। और फिर मेडिकल इंश्योरेंस पे 50 लाख का जो कवर है वो दिया जाएगा। इंटरेस्ट रेट की बात करते हैं तो इस क्रेडिट कार्ड में अगर आपका जो बिल है ड्यू है और आप पेमेंट नहीं करते हैं तो उस पर आपको कितना इंटरेस्ट रेट लगता है, तो वहाँ पे आपका जो इंटरेस्ट रेट है 3.6 का पर मंथ का इंटरेस्ट रेट है। और एनुअली की बात करें तो 43.2 का इंटरेस्ट रेट आपको एनुअली लगेगा। अगर आपका in the case of the over due है, यानी कि अपने कार्ड का पहला मतलब बिल बन चुका है उसके बाद भी आपने पेमेंट नहीं किया और सेकेंड बिल बना है, तो वहाँ पे आपका 3.5 का इंटरेस्ट रेट लगेगा और प्लस आपका फर्स्ट मंथ का तो इंटरेस्ट लगेगा ही। और फिर नीचे में यहाँ बताया गया fuel surcharge waiver, one percent fuel surcharge waiver at all fuel station across India for transaction between four hundred to five thousand. तो यानी कि अगर आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा अगर आपका ट्रांजेक्शन कोई भी मतलब फ्यूल स्टेशन पे आपका फोर हंड्रेड से फाइव थाउजेंड का बीच होने से वहाँ पे एक परसेंट का आपका सेविंग मिलेगा। फिर नीचे में हम बात कर लेते हैं तो तो जो आपको क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा yes Prosperity edge credit card, वो वीज़ा या फिर मास्टर कार्ड होगा। तो वहाँ पे वीज़ा या फिर मास्टर कार्ड का आपको सिक्योरिटी देखने मिल जाएगा, वहाँ से आपका जो पासपोर्ट है पूरा सिक्योर रहेगा। और फिर आप चाहें तो इसमें थ्री डी मतलब पासपोर्ट सेट कर सकते हैं, तो आपका और भी मतलब जो कार्ड है सिक्योर हो जाएगा। और फिर यहाँ बात करते हैं कि तो इस क्रेडिट कार्ड में और भी आपको बहुत सारे मतलब बेनिफिट्स मिल जाते हैं। इनके इनके जो सर्विसेज है वो आप यूज कर सकते हैं, जैसे कि instant E M I, all on E M I, quick loan, यानी कि जो आपका कार्ड है उसके अगेंस्ट में आपको लोन दिया जाता है। और फिर और भी बहुत सारे Features है आप देख सकते हैं। मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर कुछ मुझसे छूट जाता है तो आप सिंपली आकर यहाँ पे रीड कर सकते हैं, या फिर आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि कुछ आपको नहीं पता होता पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। और फिर नीचे बात कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड का चार्जेस के बारे में कि कितना इसका क्रेडिट कार्ड का चार्जेस रहने वाला है। तो चार्जेस की बात करें हम तो first year membership fee three nine nine plus applicable taxes रखा गया है, यानी कि जो आपका कार्ड मिलेगा उसका मतलब फर्स्ट ईयर का membership fee three nine nine plus applicable taxes, यानी कि ये अठारह परसेंट का आपको जो टैक्स लगेगा वो है, और ये आपका वेव अप हो जाएगा अगर आपने स्पेंड किया ten thousand rupees within thirteen days of the card setup date, यानी कि जब आपका कार्ड एक्टिवेट होता है उसके थर्टी डेज़ के अंदर अगर आप दस हज़ार रुपये का शॉपिंग करते हैं या फिर कहीं आप स्पेंड करते हैं तो वहाँ पे आपका थ्री नाइन नाइन का जो फर्स्ट ईयर का मेंबरशिप है वो आपको नहीं लगेगा। और सेकेंड ईयर की बात करें तो second year membership fee three nine nine plus applicable taxes रखा गया, सेम रखा गया है, ये भी आपका वेव हो जाएगा। अगर आप ट्वेल्व मंथ के अंदर वन लाख का स्पेंड करते हैं तो आपका रिन्यूअल फीस नहीं लगेगा। और फिर बात कर लेते हैं इस कार्ड का पेमेंट कैसे करना है। अगर आपने इस क्रेडिट कार्ड को ले लिया है, अगर आपने स्पेंड भी कर रहे हैं और जो आपका एक महीने के अंदर जो बिल बनता है, तो अगर आपका बिल बन चुका है तो आप भी इस क्रेडिट कार्ड का पेमेंट कैसे करेंगे। तो यहाँ पे दो मेथड बताया गया है, फर्स्ट एंड सेकंड। फर्स्ट में बताया गया है कि अगर आप yes बैंक के अकाउंट होल्डर यानी कि आप yes बैंक के क्रेडिट कार्ड भी यूज कर रहे हैं और प्लस इनका आपका जो सेविंग अकाउंट या फिर करेंट अकाउंट भी यूज कर रहे हैं, तब केस में क्या करेंगे। और सेकेंड बताया गया फॉर ऑल कस्टमर, यानी कि अगर आप मतलब yes बैंक का आपका पास अकाउंट हो या ना हो फिर भी आप इस सेकेंड वाले मेथड को यूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट मेथड को हम जानेंगे क्या है for Yes bank account holder के लिए। तो नेट बैंकिंग से आप इनका जो yes बैंक का जो मतलब क्रेडिट कार्ड है उसका पेमेंट कर सकते हैं। और फिर आप yes बैंक के अकाउंट होल्डर है तो आप yes बैंक के एटीएम में जाकर वहाँ से मतलब आप एटीएम से फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं और स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन सेट कर सकते हैं, यानी कि आप एक स्पेसिफिक डेट आप मतलब बैंक को बता देंगे कि इतना डेट को मेरा जो अमाउंट है, जो भी आपका क्रेडिट कार्ड का अमाउंट बिल जनरेट होता है वो आपका सिंपली क्रेडिट कार्ड में क्रेडिट हो जाएगा। आपको मतलब कुछ अगर आप भूल भी गए तो आपका मतलब कुछ नहीं, आप सिंपली आप मतलब एक फॉर्म है वो फिलअप कर देंगे तो, या फिर आप ऑनलाइन भी सेट कर सकते हैं, तो उसी दिन को आपका ऑटोमेटिक जो मतलब पैसा है वो आपका क्रेडिट कार्ड में चला जाएगा, आपके सेविंग अकाउंट या फिर करंट अकाउंट से। और सेकेंड में बताया गया फॉर ऑल कस्टमर, यानी कि अगर आपके पास yes बैंक अकाउंट है नहीं है फिर भी आप इस मेथड को फॉलो कर सकते हैं। कोई भी मतलब आप बैंक से मतलब N E F T, I M P S, R T G S कर सकते हैं। यहाँ पे मेथड बताया गया है कि आप कैसे कर सकते हैं। तो बेनिफिशरी में आपको मतलब जो आपका yes बैंक का जो कार्ड है सोलह डिजिट का, उसको आपको बेनिफिशरी का अकाउंट नंबर में ऐड करना है और यहाँ पे I F C code दिया गया है वो I F C code देना है और फिर आप फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उससे भी आपका जो क्रेडिट कार्ड का बिल है वो पेमेंट हो जाएगा। सेकंड में चेक पेमेंट कर सकते हैं और वहाँ मेथड बताया गया कि कैसे आपको चेक पेमेंट करना है।
थर्ड में आपका नेट बैंकिंग भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी अपना क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हैं और कैश पेमेंट भी कर सकते हैं। पेमेंट में आपको करना क्या रहेगा, सिंपली आपको यस बैंक में जाना पड़ेगा। यस बैंक का जो कैश काउंटर है वहाँ जाकर अपना जो बिल है जितना आपका बना है वहाँ पे आप पेमेंट कर सकते हैं। पर याद रहे वहाँ पे कुछ अलग चार्जेस है, एक बार पेमेंट करते समय आप चार्जेस को कंफर्म कर लें कि कितना चार्जेस लगता है। यस मोबाइल से भी कर सकते हैं, यस पे से भी कर सकते हैं, यस रोबोट से भी कर सकते हैं। तो ये सब बहुत सारे ऑप्शन है आपको पे करने का। इसमें आपको दिक्कत नहीं है कि अगर आपका बिल बन गया है तो आप मतलब पेमेंट नहीं कर सकते हैं। और भी बहुत सारे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। अमेज़न हो गया, गूगल पे हो गया, फ्री चार्ज हो गया, इससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। यहाँ पे मैंने हर चीज़ को डिस्कस कर दिया है कि इस क्रेडिट कार्ड का क्या Features है, क्या बेनिफिट्स है, कितना रिवार्ड पॉइंट मिलता है, क्या क्या चार्जेस है। अगर फिर भी कुछ मतलब छूट गया हो तो आपसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वहाँ मैं आपको बता दूंगा। और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इससे हमारा थोड़ा मतलब सपोर्ट मिलता है चैनल को। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।